नमस्कार दोस्तों मैं योगाचारी बजरंग अडवान्श योगा गुरूप नारनोल हरियाना से आज आपको बताऊंगा सियाटी का पेन के बारे में छिलिप डिश के बारे में लोग इतने परेशान है कि बैड़ पे पड़े रहते हैं और उसके अलावा उनको कोई चारा भी नहीं है वो क्या करे क्या ना करे बेचारी बेबस हैं तो उनके लिए एक विशेश पैकेज बनाने जा रहा हूँ एक पहले पैकेज बनाये था वो उसमें कुछ हाड आसन थे आज का जो पैकेज रहेगा वो बिल्कुल सरल आसनों का रहेगा तो आप कर सकते हैं वो और फिर भी मैं कहूंगा जो बिल्कुल नए हैं जो जन्होंने कभी योग किया ही नहीं वो थोड़ा साओ दानिशे करें थोड़ा देख वाल करके करें शुरू में अगर जादा करोगे तो मास्वेशम खिचाव आएगा दर्द बढ़ सकता है जो बिल्कुल फ्रेसर है जो नए है तो बिल्कुल आराम से करें हो सकता आज दो आसन हो तो दो ही कर लेना जरूर नह कि दस ही करके मानेंगे आज जो जोस में जादा कर देते हैं ऐसे गुटने के रोगी जादा कर देते हैं जो जोस में फिर गुटने में सोजन आ जाता है गुटने में दर्द बढ़ जाता है तो कोशिस करें जब भी आप योगा करें किसी भी परकार का योगा करें बिल्कु जो रहा है नीचे तक यह नीचे आपको पूस दिखाई दे रही है ना इसको बोलते head bone कई एक बिमारी हो जाती है ने में inspection हो जाता है है लाल हो जाते है तो बैठने में दिक्कत होती है tutto और कई एां से ल en altitude 3-2 4L 5 और S1 यहाँ से फिर सिलिब डिस हो जाती है यह जो इस से दिखा रहे है यह आपको डिस दिखाई दे रहे है यह वट्टी बरा है और वट्टी बरा के बीचिमें अपको निली निली धिखाई दे रहे है यह हमारी गधी जिसको बोलते हैं डिस्क जब हमारा पोस्टर चेंज हो जाता है बैठे बैठे ठक जाते हैं या फिर हम आगे जुग जाते हैं तो गद्धी पीछे की ओर खाएगी और पीछे की ओर सरकेगी जैसे शरकेगी तो यह अमें नस दिख रही हैं बारिक बारिक नसे होती हैं यह और E-D तक जाती है यह इसको बोलते हैं C-T conscious Shき पिंडलियों तक दर्दो сам किस की नस्ड जादा दब जाए। तो ज्यादा दर्द भी हो सकता है, तो पहले कोशिस करे, अपनी स्पाइन को लगबग इसी सेफ में रखे, जिस सेफ ने भगवान में, भगवान ने एमें दी है ना, उसी सेफ में बनाने के कोशिस करे, इसको बिगाडे ना, अधिक लंबा ना बैठे, अधिक उल्टा सिदा काम ने करे, जिस से ये अधिक जिम करते हैं, तो जिम में भी वजन उठा लेते हैं, तब भी एकदम से जरक लगता है, यानि कि जटका लगता है, और इस सिलिप बहारा निकल जाती है, तो अधिक जिम करने वाले से भी कहूंगा, कि ज़्यादा वजन न उठाएं, अपने बुत्य का वजन उठाएं, और आराम आराम से वजन उठाएं, जल्द बाजी किसी में में निकलने चीए, ना जिम करने में ना योग करने में, बिल्कुल अपने शरीर को आराम आराम से शेफ में डाले, ताकि बीमारियों से हम बचे रहें तो ये आप देख सकते हैं ये टेल बोन है जो बताई थी कईयों को यहां दर्द होता है तो यहां बैठते न ऐसे ये पहले अड़ती है तो उनके लिए भी क्या है कि निचे गद्दी लगा लिजिए और कोशिस करें कि थोड़ा आगे जुके बैठे जिनके टेल बोन में दर्द है ठीक है अब आपको मैं इसके लिए आसनों का एक पैकेज बना के दूँगा बिलकुल सरल सरल आसन जो बिमार से बिमार आदमी भी कर सकता है जो बैड पे पड़ा है वो भी कर सकता है और जो जिनोंने शुरुवात करनी है वो भी आसन कर सकता है तो आईए आसनों के ओर चलते हैं सबसे पहले कमर के बल हम लेट जाएंगे बिलकुल आराम से लेटना है सरीर में कहीं भी खिचाव नहीं होना चीए बिलकुल रिलक्स भाव से लेटेंगे और सबसे पहले आसन करेंगे पवन मुकतासन पर उसमें क्या रहेगा आपको गर्दन नहीं उठानी है यह साओ जानी रहेगी पवन मुकतासन की आपको गर्दन नहीं उठानी है तो एक पैर उठाईए दाया पैर या बाया पैर जो भी आपकी इच्छा है पवन मुक्तासन करेंगे अब जितना आपसे दबाव लगे वो दबाव दे लीजिए और बिल्गुल आराम से आएंगे आराम से ही जाएंगे अब स्वास भरते वे वापीश दो दो बार सारी आसन में करवा दूँगा आपको एक एक पैर से दूसरे पैर से आप बैड पे लेटे हैं आपकी कमर में दर्द अधिक हो रहा है शियाटी का पेन है तो आप ये पैकेज कर लेजिए आपको जरूर मुक्ती मिलेगी दर्द से वापीश बिसल्कुल आराम आराम से करने हैं पैरों को हो सके तो उठाके नहीं बिल्कुल एडी को घशिटते वे लाएंगे और आराम आराम से ये पवन मुक्तासन कर लेंगे और शुरूरात में आपको दो बारी करना है ज्यादा नहीं करना है आपको शिरफ दो बारी करन अगर आप पुराणे हैं continue कर रहे हैं तो आप पास या दस बार आप कर सकते हैं एक एक पैर से करेंगे पहले बिल्कुल आराम आराम से करना है और इसे में मैंने बता रहा है कि जिनके गुटनों में दर्द है न तो वो अपनी अथेलियों को नीचे लगा लेंगे या बस यह दियान रखना है मैंने बार बार बता रहो हैं चीजे जिनको गुटने में दर्द है और सिलिप डिसिप यह व करेंगे ऐसे बिल्कुल आराम दबाओ देके लंबी गहरी स्वास शरीर को रिलेक्स रखना शरीर में कोई खिचाव प्रेशर नहीं होना चाहिए आराम से एक बार फिर कर लेजिए सारे आसन हम दो दो बार करेंगे बिल्कुल शरलासन है कि किसी का दर्द बढ़ेगा नहीं हा इसको अगर जटके से करोगी तो दर्द बढ़ेगा मैंने जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ ऐसे वैसे आप कर लीजिए यह पवन मुक्तासन था बिना गर्दन उठाए कमर के लिए सियाटी का पेन के लिए अब एक पैर को उठाएंगे उत्तान पादासन करेंगे बिल्कुल सिद्धा पैर पंजा भार की और कंताना हुआ इसको रोक के रखेंगे दस सेकिंड गिलने जी मनी मन आराम आराम से फिर आराम से इसको दस सेकिंड के बाद निचे ले आएंगे आराम से निचे इसी परकार दूसरे पैर से उठाईए और जमीन से बस एक फिट अदर साथ आठ नो दस आराम से निचे एक बार फिर करेंगे उसी परकार दूसरे पैर से अब मेरे पीछे पीछे कर सकते हैं ये ऐसा ही पैकेज बनाता हूँ मैं जो मरीज है वो मेरे पीछे पीछे कर सके देख देखके आसनों को कर सके एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो द दूसरे पैर से एक फीट उपर उठाना है ताकि यहाँ पर खिचाव आ सके ज़्याद़ उपर उठा लेंगे तो खिचाव यहां नहीं आएगा खिचाव फिर यहां पर आएगा अगर हम पैर को एक फिट उपर रखेंगे तो पूरा खिचाव आएगा अपनी स्पाइन पे इस वज़े से मैं कहा रहा हूँ कि एक फिट उठाना आपको एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस इसमें भी साव जाने देख लो अगर दस सेकंड आप से नहीं रुका जा रहा तो आप जबरदस्ती मत रोकना पास सेकंड या दो सेकंड या उठाएंगे आराम से नीचे लग देंगे उठाएंगे आराम से नीचे ऐसा ऐसे भी कर सकते हैं उठाएंगे आराम से नीचे रुखे तो रोकना ज्यान रही हों जो शाओधानthय बता रहा हूं इसको अच्छे से बता रहा हूं फिर भूलोगे फिर फोन करोगे दर्द बढ़ रहा है तो कोशिश करें आप बिल्कुल नए है योग में तो अच्ही साओधाने देखे योग में साओ दाने जरूरी होती है, योग करना जरूरी नहीं, योग नुक्सान भी पहुचाता है, अगला असन, पैरों को मोड लेंगे, सेतु बन असन करेंगे, फ़ड़ा और पैर खोल लेजिए, इसमें भी साओ दाने देखना, जितना आप से उठा जाए, अपने पहले छेतर को उठा लेजिए, उपर उठाए नाभी परदेश को, अब जितना आप उठा सकते, उतना उठाएए, ओ सकता आपका इतना नहीं उठा रहा हो, आप कम उठा लेंगे, ठीक है, सवास भरते उपर जाएंगे, और सवास खाली करते भी धीरे से निच्ची आ जाएंगे, ओ सकता आपका कम उठे, आपको आदत तो है नहीं, उठाइए, इतना उठा लीजी, हो सकता आपका इतना उठे, कोई दिक्कत नहीं, आप इतना कर लीजी, जरूरिने की वीडियो को देखे कि हम भी पूरा ही करेंगे, ऐसी गलती मत करना, आपके सरीर के अनुसार, हो सकता आपके उम के पास ले आजाए, एडियो को ले आए, दोनों हाथ खोल लीजिए, दोनों तरफ खोल लेंगे, दोनों हाथों को, बड़ा अच्छा सन है, ये पेट के लिए भी है, और विशेशकर कमर के लिए तो जबरदस्त है ये, पर इसको आराम से करना, जटके से नहीं करना, दोनो वापिस, बीच में एक बार लंबी गेरिश्वास बरेंगे, अब दूसरी तरफ से करेंगे, जितना आराम से करोगे उतना आपको फाइदा मिलेगा, क्योंकि पहली कमर में दर्द है, जटके से करेंगे कमर का दर्द भढ़ जाएगा, आराम से वापिस, फिर बीच में पर 10 आशन है, यह मरकट आसन, फिर वापिस, फिर लंबी गेरिश्वास, मैं कहता हूं कि एक आसन करो, उसके बाद लंबी गेरिश्वास जरूर बरो, ये मरकटासन इसमें पूरा खिचाव आ रही है जितना खिचाव आएगा उतना ही अच्छा है क्योंकि वट्टी वरा हमारी टेडी मेडी हो जाती है हमारा गल्थ बैठने का तरीका होता है वापिस अब इसका दूसरा बाग करेंगे अपने एक तो तरीके को बदलिए आप पता दूँगा बाद में कि कैसे बैठना है कैसे खड़ा होना है और कैसे उसको फिर पोस्टर को चेंज करना है अब इसका दूसरा बाग करना है यह पैर थोड़ा खोल लेंगे अब यह पैर अदर रखेंगे कोशिश करें और यह पैर को थोड़ा दबा लें कितना अब पूरा खिचाव आ रहा है अपनी स्पाइन पे करना है आराम से कम हो रहा हूँ तो कम कर लेना बार-बार कह रहा हूँ कि जबरदस्ति आप ना करे इसी परकार दूसरे तरफ से पहरा आपका जुके तो ठीक है नहीं तो खड़ा रख सकते तो खड़ा रख लेजिए यह दूसरा वाग मरकट आसन का अच्छा है सियाटी का पेन के लिए खुब सारे फोन आते हैं इस वज़े से मैं यह दुबारा बना रहा हूं यह सरल तरिके से बना रहा हूं आपको वापिश पहला जो पार्ट है कमर दर्द के लिए उसमें जाद आसन है वो नहीं होते तो आप यह पैकेज कर लेजिए हो सकता कुछ नए जुड़े मेरे से वो पैकेज उनको नहीं मिला हो जो नए सदस्य है उनके लिए भी है यह आराम आराम से करते रहे करने हैं हर एक आसन को दो बार नहीं होते हैं तो आप एक बार भी कर सकते हैं और कर सकते तो दो बार भी हम कर सकते हैं शिदा कर लेजिए पैर को अब इसी में एक पैर को उपर रख लेंगे आप रख लिया अब दोनों आथों से अपने इसी पैर के उठने को पकड़ के आगे और दबाएंगे जैसे पावन मुकतासर में दबाते हैं न वैसे स्वास खाली करते हैं जितना दबे आप से उतना पिस यह की एई एक बार फिर करिए कि इतने सरल अभियास है जो सिलिप डिस्की जो बिमारी है वो उमर भर रहने वाली आपको अगर आप योगा नहीं करोगे और और दिक्कत हो सकती आपको और योगा करोगे एक्सराइज करोगे तो आप जरूर ठीक हो जाओगे दो बार या तीन बार जैसे आपसे हो कर लेना इसे परकार दूसरे पैर से एक बात और द्यान रखे अगर हम एक पैर से कर रहे हैं और एक पैर से करने में दर्द हो रहा है उसको छोड़ देजिए दूसरे पैर से कर लेजिए दूसरे पैर से हम तीन बार कर लेंगे जिसमे और भी शार्यासन हैं, उनको कर लिजिए, दो या तीन बार कर लेंगे, तीन बार इस पैर से किया तो तीन बार इस पैर से कर लेंगे, रिलेक्स अब इसी में अब इसका दूसरा पाट है अब फिर पैर उपर रखेंगे अब उठने के नीचे हाथ लगा लेंगे अब इसको उठाएंगे अब यह थोड़ा अडवान्स हो गए उससे हाँ अब जितना भी जाए अब जरूर ने कि बिल्कुल जोर लगा कि हमें तो कुछ भी कर सकता है और जो देरे-देरा आशनों की सुरुआत करता है तो उनके लिए मैं विश्च बतारा हूं आप से जो हो दीरे-दीरे आप सुरुआत कर ली जी यह बैड पर हैem तो बैड पे लेटे लेटे आप ये कर सकते है हूं इसी परकार दूसरे पैरशे करना है इनमें भी खुब सारी आसन बता रहा हूं इनमें भी आप से जो हो वो ही करना है अब इसमें छोटा जोर पड़ेगा इस आसन में जोर पड़ेगा दर्द बड़े तो इसको छोड़ देना है ठीक है और हो तो आराम से इसको दो बार हम कर लेंगे जिन्द की वर चन्ने वाली बीमारी होती है अगर कमर में दर्द एक पर हो गया शियाटी का पेन हो गया तो कोई दवाई नहीं इसकी आप दवाई खा खाके दो साल निकाल देंगे अब पैर बिल्कुल शिदा कर लेजिए फड़ो पर हो जाएए दो साल दवाई खा लेंगे फिर वहीं की वहीं और मेरे से पूछते हैं जी पूछी कोई दवाई बता दो मैं आपको फिरी का इलाज बता रहा हूं आपको शिरफ योगा करना आपके गर्पे करना है और बिना पैसे कई पर फिर भी पूछते दवाई बता दो हम दवाई खा ले हम हैं थोड़े आलसी टाइप की होगे हमें दवाई चाहिए अर्चीज पर आपको योग दे रहा हूं और पैकेज बनाके दे रहा हूं कितनी बड़ी बात है अब इस पैर को आसन को समझ लीजिए बिलकुल आराम से कमर के लिए साइटी का पेन के लिए जबरदस्त आसन है ये और जो वीडियो को देख रहे हैं वो सस्क्राइब भी कर लीजिए आपको बहुत सारे पैकेज देखने को मिलेंगे अब इसी परकार दूसरी पैर से और मेरे सदस्य बन हाथ से उसको थोड़ा दबाए अब जितना आपसे दबाए न उतना दबाए अब यह देखो पूर श्पाइन हमारी जिससे वट्टी बड़ा टेड़ी मेड़ी हो रही है तो बिलकुल सिद्वी हो जाएंगी और जहां से हमारी नस दब रही है जो सियाटिका नस का नाम होत छाहे दो आसन अच्छे से करना है आपको पूरा पैकेज नहीं कर पाएं तो दो आसन कर लो अच्छे से करो आपको दो आसनों से भी फायदा हो जाएगा आराम से अधिक देर तक नहीं रुख सकते तो आप जाईए फिर वापिस दीरे से वापिस आज़ जाईए इस परकार दूसरे पैर से कर लेंगे आपको बहुत सार यासन बता रहा हूँ वो भी सरल तरीके से बता रहा हूँ आप आराम से कर पाएंगे ये दवायों के बरुसे ना रहिए इस पैकेज को अपनाईए और कमर दर्द और शिया टिका पेन को दूर बगाईए अब आप पेट के बल लेट जाईए जब भी आप को ठकान मैसूस हो तो आप क्या करेंगे दोनों अथेले यां रख लीजी आगे घर के काम से ठक गए हो जिनको कमर में दर्द नहीं भी है उनके लीए भी बता रहा हूँ तो आप क्या करेंगे? तो अपर उट जाएए यह position में, एक बर बैठ पो जाये तो यह position में क्योंकि कमर सारा दिन बैठे बैठे कर जाती है तो आप यह position ले लेजी यह बुजञाशन की position है जिरूर नहीं कि हम आसन में जाएए तब ही हम बुजञाशन करेंगे आप ये position अपना सकते हैं वापिस एक बार फिर कर लेजिए अब आपकी कमर को आरा मिलेगा इसमें उपर वाला बुज़ेंग आसन ना करें जिनको हदिक कमर में दर्द है कई क्या करते हैं एक दम से उपर उठ जाते हैं अब उपर उठ गए तो कईयों को यहां पर दर्द होगा तो आप यह ना करें यह आपको बताने के लिए कहा है ना कि करने के लिए ठीक है आप थोड़ा ही उठेंगे आपको जाद आपको नहीं करना है रिलाक्स अब एक एक पैर से करेंगे सलाबासन दोनों हाथ अपनी जंगाओं के निचे लगा लेजिए ये बड़ा ही अच्छा है आपकी सिलिब डिस्क के लिए सियाटिका पेन के लिए ये एक पैर को बिल्कुल सिद्धा रखेंगे पंजाब हार की ओर और जितने देर आप से रुख सके इस पैर को रोकना है स्वास अंदर भरके रखना है और स्वास खाली करते वे आराम से इसको नीचे लियाना है इसे परकार फिर दूसरे पैर से करें अब पूरा अपनी जो सपाई ने उस पर खिचाव आ रहा है खिचाव आने का मलब अच्छा वाला खिचाव आ रहा है जो हमारी नस दबी हुई ये शियाटी का जो नरव है ये L4, L5 से निकलती है और वहाँ से कुछ दिक्कत होने की वज़े से वटी बड़ा टेड़ी मेड़ी होने के वज़े से उनस दब जाती है तो आगर हम ये अक्सेसाइज रोजाना करेंगे तो हम उससे मुक्ती पालेंगे उस भीमार से एक बार फिर कर लेजी ये भी आपको आराम से करना है जितना पैर आपसे उपसे उपर उठे उतना उपर उठाना होशकता आपका पैर इतना उपर उठे शुरुआत में इतना उपर उठा लीजिए आपWow एक द्यखू दीख किसी का नहीं करना कोई अच्छा अशन कर सकता है किसी का ज़्यादा शरीर मुड़ सकता है, आपका शरीर कम मुड़ता हो, तो इसके पीछे ना जाए, ठीक है, अब दोनों हथेले फिर आगे लिए आए, आप करेंगे सरपासन, जैसे कोबर अपनी फन उठाता ना ऐसे, तो हम सरपासन करेंगे, आथ भी ठालेंगे साथ साथ, आगे सुठ जाएंगे, ये, ये, याराम से उठना है ये, कोशिश करना है, बस उठना है, आपको चाहे थोड़ा उठो, चाहे जमीन से आप एक इंच उपर उठो, रिलैक्स, और स्वास भरते उपर उठना है, फिर उठीए एक, इतना नहीं उठ पाएं, अगर ये करने से आपको यहां पर दर्द हो ना, तो मत करना, बिल्कुल भी मत करना है यास्तन, ये, ध्यान में देना, हो सकता है किशु को यह करने से ठीक हो रहा हो, हो सकता है किशु को यह करने से दर्द भढ़ रहा हो, तो अब इस पर ध्यान देना, रिलैक्स, अब एक हाथ, कमर पे लग बस थोड़ा लेवल करना है शरीर को जादा उठेंगे तो कमर पे थोड़ा जरक लगेगा जटका लेगा आपको बिल्कुल पैरलल होना है आराम-ाराम से बिल्कुल रिलैक्स एक बार उठो आराम से फिर नीचे आ जाओ अब इसे परकार दूसरे तरफ से कर लेंगे चेम यह क करोश और ऐसे खरोश वर्टी ब्रा को ठीक करने के लिए कि रोश श़युद्ट है चाहिए हो आप से थोड़ा पढ़ाप करेंगे जुरूरी एंधसे एक बार कर लेंगे बहुत है दो बार कर सकते होताए आप कर लीजिए आप करेंगे दो बार कई क्या सोचेंगे कि आज मेरे को package मिल गया और आज package को मैं पूरा कर दूगा और आज ही मैं ठीक हो जाओंगा ऐसा आपको नहीं करना है प्रेशानी बढ़ेगी दो दो बार आपको करना है दो दो बार भी ना हो तो आप एक एक बार कर ले और पूरा package ना हो तो आप आदा package कर ले आदा भी ना हो तो एक बटे चार इसा है ना package का वो कर ले relax अब आप घुटने पे बैठ जाएए घुटने पे ऐसे ये position आथ या सिद्धा सिद्धा ऐसे ये position अब marjorie pose कमर को आराम देने के लिए त्रेश के आप अपसिर उपर उठाएंगे इस इलाके गो यानि की जो Never रह रहे है इसको निशे दबा लेंगे उपर की और देखे को इस इस स्वास अंडर रहेगा आप स्वाश खाली करते विए न लेखिए नभी की किजिए यह यह भी आप से हो तो कर सकते हैं जिनके गुटनों में दर्द है ना वो ना करेगे कि लिहान दे रिलेक्स अब एक पैर पहले वाले पैकेज में मैंने बताया था कि हाथ भी आगे करना है कईयों से नहीं हो रहा वो तो अशिरफ एक पैर पैर से कल्ले एक पैर को ठ है और शिदा कीजिए उपर उठे तो अच्छी बात है बस आपको हाथ नहीं उठाना इसमें कि रिलेक्स कि इसी परकार दूसरे पैर से कर लेंगे इसमें भी द्यान देना अगर दर्द बड़े तो इसको भी छोड़ देना ठीक है आप भी कर रहे हो अग बैठे हो चलो आप देख रहे हैं देख सीख लीजिए और आप भी लोगों को सिखाईए ताकि सभी को सवास्त मिल सके और सभी को एक खुशी मिल सके बोड़े प्रे इसको चीए जरूर नहीं कि आप बीमार हैं तो यह पैकेज देखे आगर आप बीमार नहीं है तो आप यह शीखिए और अपने किसी मित्तर को या किसी रिषदार को को परेशान नहीं उसको शिखाईए या इसके जो वीडियो उसको शेयर कर देजिए देखो कि हमारे पास इसको एक वीडियो है अगर आप इसको ऐसे करेंगे तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे अब बैठ जाए आराम से तो यह पैकेज बनाया है इधर से आजाए यह पैकेज बनाया आप लोगों के लिए जी ओ रोगी है इसके जो शियाटिका के रोगी है या कमरदर्द के र जरूर कीजिए आपका भी बलाओगा और अगले का भी बलाओगा तो कोशिश करें हम योग को और आगे बढ़ाएं हम योग शिखें और लोगों को योग सिखाएं आप मेरे मुहिमे मेरा साथ जुडिये मेरे सदस्या बनिये सदस्या बनने के लिए क्या करना है आपको शि चितर दिखा दिया मैं आपको फिर समझा रहा हूं यह अपने एक पैर है यह यह लॉ लाइन दिख रही है यह अपनी शियाटी का नरव है यह यहां से दब जाती है इस वज़े से पूरे पैर में दर्द होता है यह अपनी स्पाइन है अब बैठने का तरीका बढ़ाता हूं कि आप ओफिस में बैठे हैं और बैठे बैठे कम्पूटर पे काम कर रहे है या घर का कोई काम है बैठे बैठे कर रहे है तो अपनी यह देरे देरे मूड जाएगी और चितर में क्या है चितर में तो ऐसे है कि यह अंदर क्यों रहा है और हम बैठे बैठे क्या करते है दे आप पीछे की और हो ले ऐसे अंगणाई लेते ना ऐसे ऐसे कर लो चाहिए ये पीछे की और आप सिद्धा उपर के और बैठे बैठे ताडासन करेंगे तो वट्टी पर है ना बिल्कुल सिद्धी हो जाएंगी तो इस पर आप तो को ध्यान देना है सभी के लिए है जिनको दर्द नहीं है उनके लिए भीश्य में आपको दर्द होना आप ओफिस के करमचारी है अधिकारी है तो बैठे बैठे आप यह कर लीजिए ठीक है फिर बता रहा हूं जो माताएं बैने हैं घर का काम करती है रसोई है और रसोई भी आज खड़ी हो गई बैठने का काम ही न नहीं है पहले माताएं बैने आराम से बैठके रोटी बनाते थे चुले पर आज खड़ी रसोई हो गई खड़ी-खड़ी सार दिन ऐसे और जाड़ू भी खड़े-खड़े तो इक कमर बोल जाएगी आपकी तो आपको क्या करना है जैसे आपने खाना बनाया खाना बनाने क लगाया ऐसे लगाया जैसे आपकी इच्छा कमर को थोड़ा पीछे जुका लेंगी है हम जैसे थे वैसे वैसे रिफ्रेस हो जाएंगे उर जावान हो जाएंगे तो यह बाते मैंने आपको बताई अच्छा लगे वीडियो तो सभी को शेयर कीजिए और यह जो शियाटी का जो बीमारी है यह आप देख पा रहे हैं मैंने लिख भी रखा है शियाटी का पेन और कमर दर्द के लिए इससे मुक्ति पाईए इस वीडियो को अपनाए जीवन में और सभी को शेयर कीजिए आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ और सारे मिलके बोलेंगे जोर से बारत मता की बारत मता की वंदे वंदे जैहिन सभी भारतवासियों का बहुत बहुत धन्यवाद